बच्चों, सुप्रभात। आज हम पाठ पाँच बहादुर बित्तो के अभ्यास कर रहे हैं। पहला प्रश्न है, किसान से, शेर किसान से क्या लेने गया? यहाँ शेर आएगा भाई, शेर हट गया है। शेर किसान से क्या लेने आया? यहाँ आएगा, एक सेकेंड, ओके, ऐसे ही लिख लेते हैं। शेर आएगा यहाँ, शेर यहाँ आएगा, ठीक है। शेर किसान से क्या लेने गया था? आंसर है, उत्तर है, देखो, शेर किसान से उसका बैल लेने गया था, है ना, बैल लेने गया था। ओके, अगला प्रश्न देखो, शेर ने बित्तो को राक्षसी क्यों समझ लिया? क्यों समझ लिया था? क्योंकि उसने एक चाल चली थी, है ना। क्या चाल चली थी? देखो, बित्तो ने एक चाल चली, उसने किसान से कहा कि तुमने तो चार शेर शेर फांस रखे थे, यहाँ तो एक ही है, चलो कोई बात नहीं, एक ही शेर नाश्ते के लिए काफ़ी है। यह सुनकर शेर ने बित्तो को राक्षसी समझ लिया। बित्तो का पहनावा भी ऐसा था, उसने सिर पर पगड़ और हाथ में दराती पकड़ रखी थी, जिसे देखकर शेर बित्तो को राक्षसी समझ गया। ठीक है, देखो अब जो भेड़िया था और किसान था, किस पहले किसान आया था ना, किसान से उसने कहा कि बित्तो ने कि तुमने कहा था कि तुमने तो चेर चार शेर फांस रखे हैं, यहाँ तो एक ही है, है ना। और इस तरीके से वो ऐसे बोल रही थी कि मैं रास्ते नाश्ते में एक ही शेर काफ़ी है मेरे लिए। तो ये ऐसा सोचकर वो सोचता है, शेर सोचता है कि ये भी तो राक्षसी है। और उसने पहनावा भी ऐसा ही पहन रखा था कि मतलब सिर पे पगड़ी और हाथ में दराती, दराती को देखकर वो डर गया, ठीक है, और भाग गया वहाँ से। अगला प्रश्न देखो, बैल की जान कैसे बच गई? ठीक है, अब देखो बैल की जान कैसे बच गई। बैल की जान बित्तो की समझदारी व चतुराई से बच गई। ठीक है, वह बहुत समझदार थी और चतुर थी। उसने चार शेरों के नाश्ते की बात कही तो शेर अपनी जान बचाकर भाग गया और बैल बच गया। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न देखो, नीचे कुछ शब्दों के नीचे कुछ शब्दों के नीचे रेखा खींची हुई है, ठीक है, उन्हें ध्यान में रखते हुए नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो। अब देखो पहला क्या है, बित्तो घोड़े पर सवार हो गई, है ना। अब जो सवार हो गई है ना, इसकी जगह हमने दूसरा इसका मीनिंग लिखना है, ठीक है। तो आंसर में देखो क्या है, क्या लिखेंगे हम इसको, बित्तो घोड़े पर चढ़ गई, सवार हो की जगह हमने क्या लिख दिया, चढ़ गई, ठीक है। अब दूसरा देखो, दूसरा क्या है, तुम घर की गाय को शेर के हवाले कर रहे थे, है ना। हवाले कर देना मतलब सौंप देना, ठीक है। अब हवाले कर देने की जगह हवाले कर रहे थे, इसकी जगह हमें दूसरा लगाना है। जो अंडरलाइन है ना, जो के नीचे रेखा, उसको दूसरा, उसका दूसरा मीनिंग लिखना है। हवाले कर देना मतलब दे रहे थे, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस वैसे लिखना है, बस जहाँ पे अंडरलाइन है उसको जो शब्द थे उनको चेंज कर देना। तुम घर की गाय को शेर को दे रहे थे, हवाले कर रहे थे को दे रहे थे कर दिया हमने, ठीक है। अब अगला प्रश्न दे, अगला देखो गए, आज एक राक्षसी से पाला पड़ गया।
पाला पड़ जाना, ठीक है, पाला पड़ गया, इसकी जगह हमें दूसरा लिखना है, ठीक है। तो इसका क्या होगा, आज एक राक्षसी से सामना हो गया, पाला पड़ जाना की जगह हमने क्या लिख दिया, सामना हो गया। अगला देखो, अगर बैल आपके हाथ ना आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं। अब हाथ ना आए को अंडरलाइन है ना, तो इसकी जगह हमें क्या लिखना है, दूसरा शब्द यूज करना है। देखो, अगर बैल आपको न मिले तो, ठीक है, यहाँ आपको आएगा भाई, आपको, ठीक है, आपको, आपको न मिले तो मेरा नाम भेड़िया नहीं, ठीक है। अगर बैल आपको न मिले तो मेरा नाम भेड़िया नहीं, न मिले हो गया ना, वहां पे हाथ ना आए को हमने क्या कर दिया, न मिले तो कर दिया। शेर को देखते ही किसान के होश हवास गुम हो गए। अब होश हवास गुम हो जाना मतलब घबरा जाना या घबरा गया, ठीक है। तो देखो ये हमने यहाँ लिख दिया है, इसकी जगह होश हवास गुम हो जाने की जगह हमने क्या लिख दिया है, देखो शेर को देखते ही किसान घबरा गया, घबरा गया लिख दिया हमने। होश हवास गुम हो जाने की जगह हमने क्या लिख दिया, घबरा गया। तो जो रेखा जिनके नीचे लाइन लगी हुई थी उनको हमें बदलना था सिर्फ, और बाकी सेंटेंस पूरा यूं का यूं लिखना था, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट अगला प्रश्न देखो, शेर तो डर कर भाग गया, सोचो तो भेड़िए का क्या हुआ होगा, ठीक है। अब देखो वो तो डर के भाग गया, लेकिन जो भेड़िया उसकी पूंछ से बंधा हुआ था, ठीक है। तो देखो शेर की पूंछ भेड़िए की पूंछ से बंधी थी, जब शेर डर कर भागा होगा तो उसके साथ ही भेड़िया भी घसीटता गया होगा, है ना, घसीट गया ना क्योंकि वो उल्टी तरफ बंधा था, इससे भेड़िया बहुत घायल हो गया होगा, उससे चोट, उसे चोटें आई होंगी, ठीक है, उससे नहीं आना यहाँ पे, उसे, उसे चोटें आई होंगी, उसकी कई हड्डियां टूट गई होंगी, ठीक है, हड्डियां भी टूट गई होंगी उसकी बेचारे की, क्योंकि वो पूरा घसीटता चला गया होगा उसके साथ, शेर के साथ साथ। शेर किसान के पास कितनी बार गया था, कहानी देखे बिना बताओ, क्योंकि कहानी हमने सुन रखी है तो आपको पता होगा कि शेर किसान के पास दो बार गया था, ठीक है। कहानी में देखना नहीं है क्योंकि हम सुन चुके हैं, इसलिए बताना है बिना देखे। अब नेक्स्ट देखो अगला प्रश्न, मेरी छत पर मोर आया। अब मोर को अंडरलाइन है, देखो मेरी छत पर मोरनी आई है ना, मोर का मोरनी हो गया, आया का आई हो गया। मोर मोरनी की तरह नीचे लिखे शब्दों के रूप बदलो, ठीक है, रूप बदलने हैं, जैसे आदमी, औरत का आदमी, ठीक है, औरत का आदमी, शेर का शेरनी, ठीक है, शेर का शेरनी, बच्चा का बच्ची, घोड़ा का घोड़ी, मछुआरा का मछुआरन, राजा का रानी। अगला प्रश्न देखो, शेर ने बित्तो को राक्षसी समझ लिया, वह खेत में नहीं जाना चाहता था, पर भेड़िए के समझाने पर वह राजी हो गया। सोचो शेर और भेड़िए के बीच क्या बातचीत हुई होगी, ठीक है, क्या बातचीत हुई होगी देखो।
शेर, भेड़िए तुम क्यों हंस रहे हो? ठीक है, ये कहा होगा शेर ने, ठीक है। उसके बाद देखो भेड़िया क्या कहता है, भेड़िया महाराज वह तो एक औरत थी, ठीक है। शेर क्या कहता है, नहीं नहीं वह सचमुच राक्षसी थी, मैंने अपनी आंखों से देखा है, ठीक है, मैंने अपनी आंखों से देखा है महाराज। अच्छा अच्छा, ये अब आगे है, यहाँ से स्टार्ट, यहाँ से स्टार्ट है भैया। भेड़िया कहता है महाराज वह तो बित्तो नामक एक औरत थी जिसे अब आपने राक्षसी समझ लिया। फिर शेर क्या कहता है, तुम सच कह रहे हो, ठीक है, मतलब वो उसकी बात से मान जाता अभी। भेड़िया, हाँ महाराज मैं ठीक कह रहा हूँ, आप मेरे साथ चलें। शेर, ठीक है लेकिन तुम अपनी पूंछ मेरी पूंछ से बांध लो, ऐसा कह दिया उसने, ठीक है, और उसके साथ चल पड़ा। और फिर हमने कहानी में पढ़ाई था क्या हुआ उसके साथ फिर से। अगला प्रश्न देखो, भेड़िए ने शेर को भोले महाराज क्यों कहा? क्या शेर सचमुच भोला था? हाँ, शेर ने किसान की पत्नी को राक्षसी समझ लिया था, इसलिए शेर भोला था, ठीक है, बिल्कुल वो भोला ही था और इसलिए भेड़िए ने उसको भोले महाराज कहा था। वह भूल गया कि मनुष्य की पत्नी राक्षसी नहीं हो सकती, यदि वह राक्षसी होती तो सबसे पहले पति व बैल को ही खा जाती। अब देखो अगला प्रश्न, शेर ने भेड़िए की पूंछ के साथ अपनी पूंछ क्यों बांध ली? अब देखो उत्तर, शेर ने डर के कारण अपनी पूंछ भेड़िए की पूंछ से बांध ली ताकि भेड़िया उसे छोड़कर, ठीक है, उसे छोड़कर भाग न जाए और राक्षसी उसे खा न जाए, इसलिए डर के मारे उसने अपनी पूंछ बांध ली, ठीक है। अगला, आगा, अगला प्रश्न देखिए, क्या शेर फिर कभी बित्तो के खेत की तरफ आया गया होगा? हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों? <clears throat> ठीक है, अब देखो आप इसमें हाँ भी लिख सकते हो नहीं भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी है, आपको जो लगे, ठीक है। अब देखो मैं, मेरे को लगा कि वो नहीं आएगा। शेर फिर कभी खेत की तरफ नहीं गया होगा क्योंकि वह बित्तो को सचमुच राक्षसी समझ रहा था, ठीक है। आप नहीं भी लिख सकते हैं, नहीं लिखेंगे तो फिर आपको बताना पड़ेगा कि क्यों नहीं लिखेंगे, तो आप ये बता सकते हैं कि वो छुप छुप के उसने देखा होगा कि वो मतलब किसान की पत्नी थी और वो एक औरत थी, बित्तो ही थी, राक्षसी नहीं थी, ये भी कर, लिख सकते हैं आप अगर नहीं लिखेंगे तो, ठीक है। मैंने हाँ लिखा है, मतलब नहीं गया होगा वो उसके खेत की तरफ। अगला प्रश्न देखो, बित्तो की हिम्मत तुम्हें कैसी लगी? अगर तुम बित्तो की जगह होती तो शेर से कैसे निपटती निपटती? हमें बित्तो की हिम्मत से प्रेरणा मिलती है, है ना, हमें प्रेरणा मिल रही है उससे, हाँ, कि हमें भी ऐसे ही करना चाहिए कि कठिन समय में भी समझदारी से काम लेना चाहिए। अगर मैं बित्तो की जगह होती तो मैं वन विभाग वालों को फ़ोन करके बुलाती।
ठीक है, फ़ोन करके बुलाती और वे शेर को पकड़कर उसे जंगल में छोड़ देते। ठीक है, अब देखो अगला प्रश्न देखो, शेर जंगल पर राज करता था, मेरा राज किसी से न कहना, राज और राज को बोलकर देखो, दोनों के बोलने में फ़र्क है ना। कहानी में ऐसे ही ज ज ज पर लगे नुक्ते वाले शब्द ढूंढो। ठीक है, तो नुक्ते वाले शब्द हैं जो हमारे पाठ के अंदर हैं, चीज़, जोर, ताज़ा, रोज़, तेज़ी, ये पांच शब्द हमें लिखने हैं। उसके बाद देखो, अब अपने मन से सोचकर जय पर लगे नुक्ते वाले पांच शब्द लिखो। ठीक है, अब अब अपने मन से सोचकर नुक्ते वाले, जय वाले ही लिखने हैं अभी भी, जरा, जरूरत, रोजगार, जोरदार, कागज, कागज। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखो, ये फिर से वैसा ही प्रश्न है, अगर तुम शेर की जगह होती तो क्या करती। अब इसका मैंने थोड़ा अलग उत्तर लिखा है, वो वाला भी लिख सकते हो आप, पहले जो हम कर चुके हैं कि शेर की जगह, अच्छा ये तो शेर की जगह होती तो क्या करती है। ठीक है, ओके ओके। अगर मैं शेर की जगह होती तो शायद तुरंत ही बैल पर छलांग लगा देती, किसान घर पहुंच ही नहीं पाता, उससे पहले मैं बैल को खा जा ले आती और खा जाती। शेर की जगह होती तो सीधा अटैक करती ना, मैं डरती नहीं, मतलब उससे पूछती नहीं, किसान से लेती नहीं। ठीक है, अगर तुम बित्तों की जगह, ये है वही सेम पर्सन जो पहले आ चुका है, अगर तुम बित्तों की जगह होती तो शेर से कैसे निपटती निपटती। मैं बित्तों की जगह होती, मैं में दो मात्राएं आएंगी बच्चों और बिंदी आएगी, यहाँ गलती से एक लगी हुई है। मैं बित्तों की जगह होती तो शोर मचाकर किसानों को इकट्ठा करके शेर को पकड़ने की कोशिश करती, ठीक है, ताकि हमेशा के लिए शेर का डर समाप्त हो जाता। एक तो ये भी लिख सकते हैं, एक मैंने ऊपर लिखा कि वन विभाग वालों को बुलाती और उसे जंगल में भेज देती, ये भी लिख सकते हैं, दोनों लिख सकते हैं। वैसे वो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वन विभाग लेके जाएगा तो उसको जंगल में छोड़ेगा, वो ज़्यादा अच्छा है ना उसके लिए कि वो जंगल में जाके रहे। अच्छा, अब देखो कहानी में तुमने दराती का चित्र देखा, नीचे कुछ और ऐसे ही कुछ और औजारों के चित्र दिए गए हैं। औजार क्या होते हैं? जैसे हथौड़ा, करनी, खुरपी, ये उन्हें पहचानो जिनसे हम काम करते हैं, उन्हें पहचानो और बॉक्स में दिए गए शब्दों में से सही शब्द ढूंढ कर लिखो। ठीक है, अब देखो यहाँ हमें पेचकस, खुरपी, करनी थोड़ी आ रही, इनमें से छांट के बताना है कि अब यहाँ देखो हथौड़ी, पेचकस, करनी, खुरपी, आरी, ये दिए हुए हैं। ठीक है, ऐसे उनके नीचे आपको लिखना है, बुक के अंदर ही कर सकते हैं वाला क्वेश्चन। अब अगला प्रश्न देखो, शेर ने किसान से कहा अपना बैल मुझे दे दो वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। वरना शब्द का इस्तेमाल करते हुए तुम भी तीन वाक्य बनाओ। वरना शब्द का इस्तेमाल करते हुए हमें तीन वाक्य बनाने हैं। देखो पहला वाक्य है, चले जाओ वरना माँ को बता दूंगी, मुझे भी खाने को दो वरना सब गिरा दूंगी, जल्दी तैयार हो जाओ वरना देर हो जाएगी। ठीक है, इस तरह से। और हमने उस दिन क्लास में भी डिस्कस किए थे बहुत सारे वरना वाले सेंटेंस। अब अगला प्रश्न देखो, कई जगहों पर गांव में औरतें खेतों में भी काम करती हैं।
तुम्हारे आसपास की औरतें और लड़कियां क्या क्या काम करती हैं? हमारे आसपास की कई औरतें और लड़कियां बच्चों को पढ़ाती हैं, पढ़ाती आएगा यहाँ। कुछ घर की साफ सफाई या खाना बनाने का काम करती हैं, कुछ दुकान चलाती हैं और कुछ कपड़े सिलने का काम करती हैं। अगला प्रश्न देखो, शेर और घोड़े में कई अंतर होते हैं, ध्यान से सोचकर नीचे लिखो। ठीक है, अब यहाँ पे हमने देखो एक तरफ शेर है, एक तरफ घोड़ा है। ठीक है, खाना कैसा खाता है शेर, क्या खाता मांस, घोड़ा क्या खाता घास। घर कैसा होता जंगल की गुफा, और इसका अस्तबल होता है। इसका रंग कैसा होता है शेर का, भूरा और सुनहरा। घोड़े का काला सफ़ेद, काला सफ़ेद भूरा चितकबरा। चितकबरा मतलब स्पोर्ट्स होते हैं। आदतें कैसी होती हैं, जानवर को मारकर खाना और चुपके से आक्रमण करना, सामान ढोना, सवारी करना। ठीक है, ये इनकी आदतें होती हैं। अब है नीचे दिए गए शब्दों को सही तालिका में लिखो। ठीक है, तालिका मतलब टेबल। अब देखो कौन से शब्द हैं, किसान, बोतल, लत्ता, कक्कू, केला, कलम, राजू, रानू, चूहा, नीना, शेर, जूता, चारपाई, पगड़ी, खरगोश, करेला, छलनी, बित्तो, घोड़ा, गोरैया, बाल्टी, पीपल, कोयल, नीम, किताब, दराती। ठीक है, इन शब्दों को हमें टेबल में लिखना है। देखो अब यहाँ तीन चीज़ें हमें दी हुई हैं, जानवर, चीज़ें और नाम। कौन सी चीज़ किस में आएगी वो हमें लिखना है। ठीक है, तो देखो जानवर में कौन कौन है, चूहा, शेर, खरगोश, घोड़ा, गोरैया, कोयल। चीज़ें में बोतल, कलम, केला, जूता, चारपाई, पगड़ी। ठीक है, करेला, करेला, छलनी, बाल्टी, किताब, दराती, ये चीज़ों के नाम हैं। ठीक है, उसके बाद है नाम लता। अच्छा, ये लत्ता नहीं है, लत्ता कब होता, जब अगर यहाँ पे ये दो तय होते। लत्ता कब होता, जब अगर यहाँ पे ये होता तो ये कपड़े वाला लत्ता हो जाता। अभी तो ये नाम है। ठीक है, तो नाम वाले शब्दों में आ जाएगा कक्कू, किसान, राजू, नीना, बित्तो, ठीक है, कोयल, नीम, ये सारे नाम वाले शब्द हैं। ठीक है, और इसी के साथ ये पाठ समाप्त होता है। धन्यवाद।